Hello students, welcome to Tiwari Academy. अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अब ये थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स दी हुई है जिसका आपको एडजॉइंट बताना है। तो एडजॉइंट ए की डेफिनेशन क्या होती थी? ये होता है कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। यहाँ पे एलिमेंट्स के बदले उनके कोफैक्टर्स लिख देंगे, A one one, A one two, A one three, इस तरीके से सारे कोफैक्टर्स लिख देंगे। इसका ट्रांसपोज क्या आ जाएगा, इसी कॉलम्स को इनके रोज में कन्वर्ट कर दें। तो पहले कॉलम को पहली रो में A one one, A two one, A three one, इसी तरीके से दूसरी कॉलम को दूसरे रो में और तीसरे कॉलम को तीसरी रो में। ये आपकी एडजॉइंट मैट्रिक्स आ गई ए की। तो आपको इसको निकालने के लिए क्या रह गया, बस आपको सारे कोफैक्टर्स निकाल देने और इसमें पुट कर देना है। तो कोफैक्टर्स निकालने तो हमने सीख लिए थे। क्या होगा, सबसे पहले ए वन वन निकालें। ए वन वन क्या आएगा, माइनस वन की power row plus column one plus one और माइनर ऑफ वन वन, ये आएगा माइनस वन की पावर टू, ये हो गया plus one into minor of one one, मतलब ये वाले एलिमेंट की रो और कॉलम हटा के जो डिटरमिनेंट बच रहा है उसको ले लेंगे। ये है थ्री फाइव जीरो वन, ये आ जाएगा one into three minus zero three, ये वैल्यू आ गई थ्री। ऐसे ही सारे कोफैक्टर्स निकालने पड़ेंगे, तो निकाल लेते हैं इनको। ए टू वन या फिर सीक्वेंस से ए वन टू ही निकालते हैं पहले। ए वन टू होगा माइनस वन की पावर वन प्लस टू, तो ये तो माइनस वन ही रह जाएगा, और डिटरमिनेंट क्या बचेगा ए वन टू का। वन टू क्या है, ये वाले एलिमेंट की रो और कॉलम हटा के देखना पड़ेगा, तो ये बचेगा टू फाइव माइनस टू और वन, ये आएगा minus one into two plus ten, ये हो जाएगा ट्वेल्व, तो ये वैल्यू आ जाएगी माइनस ट्वेल्व। इसके बाद ए वन थ्री निकालते हैं। ए वन थ्री क्या आएगा, माइनस वन की पावर वन प्लस थ्री, तो ये तो प्लस वन बन जाएगा, यहाँ पे फोर कर दिया, और डिटरमिनेंट क्या बचा वन थ्री, ये वाले एलिमेंट की रो और कॉलम हटा देना है, तो वो क्या आएगा, वो आ जाएगा two three minus two zero, ये वैल्यू आएगी, ये तो प्लस वन हो गया, ज़ीरो प्लस सिक्स बन जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी सिक्स।
ए वन थ्री हो गया, अब ए टू वन निकालें, माइनस वन की power two plus one three, तो ये तो माइनस वन ही हो जाएगा, और डिटरमिनेंट क्या होगा ए टू वन, ये वाले एलिमेंट की रो और कॉलम हटाना है तो बचेगा क्या minus one two zero one, ये वैल्यू आएगी minus one into minus one minus zero, तो ये वैल्यू हो जाएगी प्लस वन। ऐसे ही A two two, A two two होगा माइनस वन की पावर फोर, ये तो प्लस वन बन जाएगा बाद में, और डिटरमिनेंट क्या आएगा, इसकी रो और कॉलम हटाना है one two minus two one, ये वैल्यू आएगी प्लस में वन प्लस फोर, ये हो जाएगा फाइव। इसके बाद A two three minus one की power two plus three five, तो ये तो माइनस वन हो जाएगा, और इसका माइनर देखें ए टू थ्री का, ए टू थ्री है ये फाइव, इसकी रो और कॉलम हटाया तो one minus one minus two zero, ये वैल्यू आएगी minus one into zero minus two, ये वैल्यू आ गई प्लस टू। इसके बाद ए थ्री वन देखेंगे, माइनस वन की power three plus one four, तो ये तो प्लस वन बन जाएगा बाद में, और थ्री वन ये वाला एलिमेंट है, तो इसके अलावा बचा determinant minus one two three five, ये आएगा minus five minus six minus eleven, one into minus eleven ये हो गया minus eleven. A three two देखें, ए थ्री टू होगा माइनस वन की पावर फाइव, तो ये माइनस वन हो गया, और माइनर देखें इसका थ्री टू ज़ीरो का, तो वन टू टू फाइव, ये आएगा minus one into five minus four plus one, ये हो गया माइनस वन। इसके बाद A three three minus one की power three plus three six, तो ये तो प्लस वन बन जाएगा, और थ्री थ्री का माइनर, ये एलिमेंट का माइनर देखना है, तो one minus one two three, one minus one two three, ये हो जाएगा one into three plus two five, तो ये वैल्यू आ गई फाइव। अब सारे कोफैक्टर्स आ गए, आपको सिर्फ इस वाली इक्वेशन में रख देना इन सबको। एडजॉइंट ए क्या आ जाएगा, एडजॉइंट ऑफ ए बन जाएगा ए वन वन यहाँ पे, ए वन टू यहाँ पे, ए वन थ्री सिक्स इधर आ जाएगा, उसके बाद वन फाइव टू और माइनस इलेवन माइनस वन और फाइव, ये आपका एडजॉइंट आ गया।